हेलो प्यारे बच्चों, एक बार पुनः एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं the portrait of a lady. ये इलेवेंथ के Hornbill बुक का फर्स्ट चैप्टर है और जिनके तीन पार्ट हमने पढ़ लिए हैं और आज चौथा पार्ट है। आज के इस वीडियो में हम the portrait of a lady को कंटिन्यू करने जा रहे हैं। चलिए आज के इस वीडियो को करते हैं प्रारंभ। Let's begin. The portrait of a lady, आज के इस टेक्स्ट को करते हैं प्रारंभ। When my parents were comfortably settled in the city, they sent for us. जब मेरे माता पिता शहर में अच्छी तरीके से सेटल हो गए तब उन्हें हम दोनों को वहाँ बुला लिया। That was a turning point in our friendship. और यही हमारी मित्रता में एक टर्निंग पॉइंट था। Although we share the same room, my grandmother no longer came to school with me. City में रहने पर, शहर में निवास करने पर हमने, मैं और मेरी दादी माँ एक ही रूम को शेयर करते थे, अर्थात एक ही रूम में रहने लगे। परंतु अब दादी माँ मेरे साथ स्कूल नहीं जाया करती थी। I used to go to an English school in a motor bus. अब मैं वहाँ एक अंग्रेजी विद्यालय में बस के माध्यम से जाता था। There were no dogs in the streets and she took to feeding sparrows in the courtyard of our city house. अब वहाँ पर शहर में गांव की तरह कुत्ते नहीं थे। प्राणी प्रिय मेरी दादी माँ ने कुत्ते ना मिलने के बजाय, कुत्ते वहाँ पर ना होने के कारण अपने ही आंगन में छोटी छोटी चिड़ियाओं को दाना देना शुरू कर दिया, उन्हें खिलाना प्रारंभ कर दिया। चलिए आज के इस पैरा में डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। कंफर्टेबली सुविधायुक्त, सेटल्ड व्यवस्थित हो जाना, सेंट फॉर बुलाना, टर्निंग पॉइंट निर्णायक बिंदु, फ्रेंडशिप मित्रता, ऑल्दो यद्यपि, शेयर्ड साझा किया, फीडिंग खिलाना, स्पेरोज चिड़ियाएं और कोर्टयार्ड में आंगन। As the years rolled by we saw less of each other. वर्ष गुजरते गए, अब हम दोनों बहुत कम, अपेक्षा कर कम ही एक दूसरे के साथ रहते थे। For some time she continue to wake me up and get me ready for school. कभी कभार यानी शुरुआती समय में दादी माँ मुझे जगाती और विद्यालय के लिए तैयार करती। When I came when I came back she would ask me what the teacher had taught me. जब मैं विद्यालय से वापस आता तो दादी माँ मुझे पूछती कि आज विद्यालय में क्या पढ़ाया। I would tell her English words and little things of western science and learning.
तो मैं दादी माँ को बताता कि आज स्कूल में अंग्रेजी वर्ड सिखाए गए, अल्फ़ाबेट सिखाई गई या फिर इंग्लिश लेसन पढ़ाया गया और कुछ वेस्टर्न की साइंस और वेस्टर्न के लर्निंग को सिखाया गया। The law of gravity, Archimedes principle, the world being round etcetera. और दादी माँ को मैं बताता कि वहाँ पर लॉ ऑफ ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण के नियम एवं आर्किमिडीज़ के जो सिद्धांत थे वे भी पढ़ाए गए। और साथ ही मैं ये भी कहता कि हमें ये साइंस में पढ़ाया गया कि ये जो पृथ्वी है ये गोल है। इस प्रकार के जो लेसन हमारे चला करते थे या लेसन पढ़े थे हमने, उनके बारे में दादी माँ को बताया करता था। चलिए इस पैरा में डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। रोल्ड बाय गुजरना, कंटिन्यूड लगातार, वेक अप जगाना, रेडी तैयार करना, वेस्टर्न साइंस पाश्चात्य या पश्चिम देशों के विज्ञान, ग्रेविटी यानी लॉ ऑफ ग्रेविटी गुरुत्वाकर्षण के नियम, Archimedes principle. This made her unhappy, ये बातें उन्हें नाखुश कर देती थी। She could not help me with my lessons. जब मैं गांव में था तो मेरी पढ़ाई में दादी माँ हेल्प करती थी, परंतु यहाँ पर मेरे जो लेसन थे वेस्टर्न साइंस और लर्निंग के, उनमें वो सहायता नहीं कर पाती थी। She did not believe in the things they taught at the English school and was distressed that there was no teaching about God and the scriptures. दादी माँ वेस्टर्न साइंस और इंग्लिश स्कूल की जो टीचिंग थी उनमें वो विश्वास नहीं करती थी और इससे दादी माँ काफ़ी निराश हुआ करती थी, क्योंकि इस प्रकार के टीचिंग में न तो कहीं गॉड का अस्तित्व था, न ही गॉड के बारे में पढ़ाया जाता था, न ही कहीं धार्मिक पुस्तकों का अध्ययन करवाया जाता था। One day I announced that we were being given music lesson. एक दिन मैंने ये घोषणा की और दादी माँ को बताया हमें आज संगीत का पाठ पढ़ाया गया। She was very disturb, वह बहुत दुखी हुई। To her music had lewd associations. उसके लिए संगीत दुष्ट और कामुकता से भरे प्राणियों के लिए होता था। इस पैरा की डिफिकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। बिलीव मीन्स विश्वास करना, डिस्ट्रेस दुखी होना, निराश होना, स्क्रिप्चर्स धार्मिक पुस्तकें, अनाउंस्ड घोषणा की, म्यूजिक लेसन संगीत पाठ, डिस्टर्ब परेशान होना, दुखी होना, ल्यूड कामुकता, दुष्ट और एसोसिएशन साथी, संगति। It was the monopoly of harlots. It was the monopoly of harlots and beggars and not meant for gentle folk. दादी माँ के लिए जो म्यूजिक लेसन थे वो ऐसे लगते थे, दादी माँ का कहना था जो म्यूजिक है वो एक हार्लॉट्स और बेगर्स के लिए होते हैं। मोनोपोली का अर्थ होता है अधिकार और हार्लॉट्स मीन्स वेश्याओं और बेगर्स मीन्स भिखारियों। मतलब जो म्यूजिक सीखते हैं वो दादी माँ की नज़र में हार्लॉट्स या फिर बेगर्स होते हैं। मतलब सजन पुरुषों के लिए या सजन व्यक्तियों के लिए म्यूजिक कोई मायने नहीं रखता। She said nothing but her silence meant disapproval. इस बात को सुनकर दादी माँ ज़्यादा बोली कुछ भी नहीं, शांत रही। और इसी शांति का मतलब ये था कि म्यूजिक लेसन को वो डिसअप्रूवल करती थी, मतलब उसे स्वीकार नहीं था। She rarely talk to me after that. अब इसके बाद दादी माँ मुझसे बहुत कम ही बोला करती थी। आइए इस पैरा में डिफ़िकल्ट मीनिंग देख लेते हैं। मोनोपोली एकाधिकार, हार्लट्स वेश्याएं, बेगर्स भिखारी, जेंटल फॉक सजन पुरुष, नथिंग कुछ नहीं, साइलेंस शांति, मिंट अर्थ होना, डिसअप्रूवल मीन्स अस्वीकृति, रेयरली मीन्स मुश्किल से ही, टॉक मीन्स बात करना। When I went up to university I was given a room of my own. जब मैं यूनिवर्सिटी के लिए पढ़ने के लिए गया तो मुझे घर में एक अलग कमरा दिया गया। The common link of friendship was snapped. मेरे और दादी माँ के बीच में जो एक मित्रता थी वो एक ही झटके में टूट गई। My grandmother accepted her seclusion with resignation. मेरी दादी माँ ने समर्पण के भाव से एकांतवास में रहना स्वीकार कर लिया। She rarely left her she rarely left her spinning wheel to talk to anyone. अब दादी माँ मुश्किल से ही अपने जो स्पिनिंग व्हील थी उसको वो चलाती थी, यानी बहुत मुश्किल से, बहुत कम उस स्पिनिंग व्हील को रोककर किसी से बात किया करती थी, यानी अपने काम में व्यस्त रहती थी। चलिए इस पैरा में डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। कॉमन लिंक सामान्य जो एक जोड़ था, फ्रेंडशिप मीन्स मित्रता, स्नैप्ड मीन्स एक झटके में टूट जाना, एक्सेप्टेड मीन्स स्वीकारना, सेक्लूजन मीन्स एकांतवास, रेजिग्नेशन मीन्स समर्पण, रेयरली मीन्स मुश्किल से, स्पिनिंग व्हील मीन्स जो कताई की मशीन थी, एनीवन मीन्स कोई। From sunrise to sunset she sat by her wheel spinning and reciting prayers. अब दादी माँ सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक अपने स्पिनिंग व्हील के पास में बैठकर सरका काटती और फिर प्रेयर को रिसाइट करती रहती थी, यानी बार बार प्रेयर बोलती थी। Only in the afternoon she relaxed for a while to feed the sparrows. केवल दोपहर के समय कुछ समय के लिए वो आराम करती और उसके बाद में वहाँ जो स्पेरोज आती थी आंगन में उनको दाना खिलाती। While she sat in the veranda breaking the bread into little bits and hundreds of little and hundreds of little birds collected round her creating a veritable bedlam of chirpings. और उस समय जब बरामदा में बैठकर दादी माँ रोटी के टुकड़ों को तोड़ती थी तो उसी समय छोटी छोटी चिड़ियाएँ जो कई सैकड़ों की संख्या में थी उनके चारों तरफ आकर एक वास्तविक एक वास्तविक आकार में बैठकर सहसाट की आवाज़ करती, शोरगुल करती थी। आइए इस पैरा में डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। रिलैक्स्ड मीन्स आराम करना, फीड मीन्स खिलाना, वरांदा जो रूम के आगे जगह होती है वो, ब्रेड मीन्स रोटी, बिट्स मीन्स टुकड़े, कलेक्टेड मीन्स एकत्रित होना, क्रिएटिंग मीन्स निर्माण करना, वेरिटेबल मीन्स वास्तविक, बेडलम मीन्स मीन्स बेडलम मीन्स शोरगुल और चिर्पिंग मीन्स जो चिड़ियाओं की आवाज़ होती है संसाट करना। Some came and perched on her legs, others on her shoulders. चिड़ियाएँ आकर वहाँ कई ऐसी चिड़ियाएँ थी उनके पाँव पर बैठ जाती, कुछ कंधों पर बैठती। Some even sat on her head. कुछ चिड़ियाएँ ऐसी भी थी जो उनके सिर पे बैठ जाया करती थी। She smiled but never shooed them away. सिर पर बैठी हुई चिड़ियाओं को देखकर वो मुस्कुराती, परंतु उन्हें शूट करके या फिर उन्हें इशारा करके या आवाज़ करके दूर नहीं भगाती थी। It used to be the happiest half hour of the day for her. दादी माँ के लिए आधा घंटा दिन का सबसे खूबसूरत और खुशी भरा टाइम हुआ करता था। चलिए इस पैरा में डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। फर्स्ट बैठना, शोल्डर्स कंधे, नेवर कभी नहीं, शूट अवे फ्रेजल वर्ब है इशारा करते हुए दूर भगाना, हैप्पीएस्ट खुशी भरा, हाफ आवर आधा घंटा।
When I decided to go abroad for further studies, I was sure my I was sure my grandmother would be upset. जब मैंने बाहर विदेश जाने का निश्चय किया, यानी फर्दर स्टडीज़ के लिए, मुझे पूरा यकीन था कि दादी माँ इस बात को सुनकर अपसेट होगी। I would be away for five years. मुझे वहाँ पाँच वर्ष के लिए बाहर जाना था। And at her age one could never tell. दादी माँ की इतनी उम्र थी कि उसके बारे में कोई नहीं कह सकता था कि कब उनकी डेथ हो जाए। But my grandmother could. परंतु इस बात से दादी माँ परंतु इस बात पर दादी माँ बड़ी दृढ़ निश्चय थी कि उसे कुछ नहीं होगा। She was not even sentimental. वह तो बिल्कुल इस बात को सुनकर भावुक भी नहीं हुई। चलिए इस पैरा में डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। डिसाइडेड मीन्स निश्चय करना, अब्रॉड मीन्स बाहर या विदेश, फर्दर स्टडीज मीन्स आगे का अध्ययन या आगे की पढ़ाई, श्योर मीन्स यकीन, अपसेट मीन्स चिंतित, सेंटिमेंटल मीन्स भावुक। She came to leave me at the railway station but did not talk or show any emotion. दादी माँ मुझे विदा करने के रेलवे स्टेशन चली। वहाँ पर दादी माँ न तो कोई बातचीत की और न ही किसी भी प्रकार के भाव दर्शाए। Her lips moved in prayer, her mind was lost in prayer. दादी माँ लगातार प्रेयर को रिसाइट कर रही थी, यानी उसके होठ हिल रहे थे, और दादी माँ का मन था वो भी प्रेयर में खोया हुआ था। Her fingers were busy telling the beads of her rosary. और दादी माँ की जो अंगुलियाँ थी वो एक जो हाथ में माला ले रखी थी उनके मनकों को गिनने में व्यस्त थी। चलिए इस पैरा में डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। इमोशन भाव, प्रेयर मीन्स प्रार्थना, लॉस्ट मीन्स खो जाना, फिंगर्स मीन्स अंगुलियाँ, बीड्स मीन्स मनके और रोजरी मीन्स माला। Silently she kissed my forehead and when I left I cherished the most imprint as as perhaps the last sign of physical contact between us. वहाँ खड़ी दादी माँ ने चुपचाप मेरे ललाट को चूमा और इस चूमते हुए ललाट ने मुझे ऐसा महसूस हुआ शायद दादी माँ की ये जो मेरे ललाट को चूमने की साफ है, इम्प्रिंट्स है, ये ऐसा लगता है कि मेरे और दादी माँ के बीच में शारीरिक जो संपर्क था वो अंतिम बार हो रहा था, क्योंकि यहाँ पर लेखक क्योंकि यहाँ पर Khushwant Singh कह रहे हैं कि जब मैं पाँच वर्ष बाद में वापस लौटूंगा तो इस बात को कोई नहीं कहता था या कोई नहीं कह सकता था कि दादी माँ रहेगी या नहीं। But that was not so. परंतु इतना ही नहीं, after five years I came back home and was met by her at the station. पाँच वर्ष बाद मैं घर लौटा और उसी स्टेशन पर दादी माँ से मिला।
She did not look a day older. अब भी दादी माँ जब मैं पाँच वर्ष पहले गया उससे एक दिन भी बूढ़ी नहीं दिख रही थी, उससे एक दिन भी वृद्ध नहीं दिख रही थी। She still had no time for words. अभी भी दादी माँ के पास बात करने का समय नहीं था। And while she clasped me in her arms I could hear her reciting her prayers. जब दादी माँ ने अपने आर्म्स में मुझे पकड़ा तब मैं सुन सकता था कि दादी माँ उसी भी दादी माँ उस समय भी प्रेयर को रिसाइट कर रही थी, प्रेयर को बोल रही थी, प्रार्थना कर रही थी। चलिए इस पैरा में डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। साइलेंटली शांति का भाव, फॉरहेड मीन्स ललाट, चेरिश्ड सावधानी से आशा रूप में जैसे पोषित करते हैं वैसे, इम्प्रिंट साफ, परहैप्स शायद, फिजिकल कांटेक्ट शारीरिक संपर्क, बिटवीन मध्य दो के बीच, ओल्डर वृद्ध होना, क्लास्प्ड क्लास्प्ड मीन्स जकड़ना, रिसाइटिंग दौरान करना। Even the first day of my arrival, her happiest moments were with her sparrows, whom she fed longer and with frivolous rebukes. मेरे घर आने के प्रथम दिन दादी माँ का जो सबसे खुशी भरा पल था वो वही समय था जब दादी माँ स्पेरो को फीड कराती थी, रोटी के टुकड़े खिलाती थी। और ये रोटी के टुकड़े लंबे समय से, ये रोटी के टुकड़े इन चिड़ियाओं को लंबे समय से दादी खिलाया करती थी और खिलाते समय फ्रीवल्स रिब्यूक्स करती थी, मतलब निरर्थक रूप से बिना डांटे फटकारे इन चिड़ियाओं को खाना खिलाती थी। चलिए इस पैरा में डिफिकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। अराइवल मीन्स पहुंचना, हैप्पीएस्ट मीन्स खुशी या सबसे ज़्यादा खुश, स्पेरोज मीन्स चिड़ियाएँ, फ्रीवल्स मीन्स निरर्थक, रिब्यूक्स मीन्स डांट फटकार। In the evening a change came over her. साय के समय दादी माँ के ऊपर थोड़ा सा परिवर्तन आया। She did not pray. ये पहली बार था दादी माँ ने प्रे नहीं की, प्रार्थना नहीं की। She collected the women of the neighbourhood. She collected the women of the neighbourhood, got an old drum and started to sing. और उस समय दादी माँ ने पड़ोस की औरतों को बुलाया, एकत्रित किया और वहाँ पर एक ड्रम लाया गया और साथ ही गाना प्रारंभ किया। For several hours she thumped the sagging skins of the dilapidated drum and sang and sang of the homecoming of warriors. लंबे समय तक, कई घंटों तक दादी माँ ने उस ड्रम को अपनी थाप से बजाया और योद्धाओं के घर लौटने वाले गाने गाए।
चलिए इस पैरा की डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। कलेक्टेड मीन्स एकत्रित किया, विमेन मीन्स औरतें, नेबरहुड मीन्स पड़ोस, ड्रम मीन्स ढोल, सेवरल मीन्स कई, थम्प मीन्स थपकी मारना, सैगिंग मीन्स झूलदार, स्किन मीन्स खाल, डिलापिडेटेड मीन्स जीर्णावस्था और sang sang of the home coming warriors. और गीत कैसे? युद्ध से लौटे हुए योद्धाओं के बारे में, जो योद्धा थे उनके लौटने के समय जो एक साहसिक गीत गाए जाते थे वो गाने शुरू किए। We had to persuade her to stop to avoid over straining. अब जब लगातार दादी माँ उस ड्रम को बजा रही थी तो अत्यधिक थकावट को जो अत्यधिक जो थकावट थी उनसे बचने के लिए हम दादी माँ को रोकने का प्रयास कर रहे थे, परस्यूड कर रहे थे, राजी कर रहे थे कि कहीं ये ड्रम छोड़कर आराम करें। That was the first time since I had known her that she did not pray. और ये पहला टाइम था मेरे दादी माँ के जानने तक, या जब से मैं दादी माँ को देख रहा हूँ, ये पहली बार था कि दादी माँ ने प्रेयर नहीं की, प्रार्थना नहीं की। चलिए इस पैरा की डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। परस्यूड मीन्स राजी करना, मनाना, स्टॉप रोकना, अवॉइड मीन्स बचना, ओवर स्ट्रेनिंग मीन्स अत्यधिक तनाव और प्रे मीन्स प्रार्थना। The next morning she was taken ill. अगली सुबह दादी माँ बीमार पड़ गई। It was a mild fever and doctor told us that it would go. फिर डॉक्टर को बुलाया गया। डॉक्टर ने कहा कि ये हल्का बुखार है और चला जाएगा। But my grandmother thought differently. परंतु यहाँ पर दादी माँ, हम सब ये मान रहे थे कि दादी माँ ठीक हो जाएगी, परंतु दादी माँ हमारे इस विचारों से उल्टा सोच रही थी। She told us that her end was near. और दादी माँ ने हमें बताया कि उसका अंतिम समय नज़दीक ही है। इस पैरा की डिफ़िकल्ट मीनिंग, इल मीन्स बीमार, फीवर मीन्स बुखार, डिफरेंटली मीन्स मीन्स डिफरेंटली मीन्स भिन्न, नियर मीन्स नज़दीक। She said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life, she had omitted to pray. She was not going to waste any more time talk, talking to us. She said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life, she had omitted to pray. अपने जीवन काल के जो अंतिम चैप्टर था, अंतिम समय था, जो क्लोज होने वाला था, यानी दादी माँ अंतिम समय पर थी, तब उन्होंने जो प्रे थी, उसको ओमिट करना पड़ा, बंद करना पड़ा। She was not going to waste any more time talking to us. और दादी माँ ने हमसे बात करके, दादी माँ हमसे दूसरी बातें करके अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती थी, अपने टाइम को वेस्ट नहीं करना चाहती थी। चलिए इस पैरा की डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। सिंस जब से, चैप्टर अध्याय, last chapter of her life मतलब उनके जीवन का अंतिम काल, ओमिट हटाना हटाना, वेस्ट मीन्स खर्च करना। We protested but she ignored our protest. हम बार बार इस बात के लिए विरोध कर रहे थे कि आपका अंतिम समय नहीं है, परंतु हमारे इस भाव को दादी माँ इग्नोर करती रही। She lay peacefully in bed her praying and telling her beads. बिल्कुल अंतिम समय में दादी माँ अपनी जो बेड थी वहाँ पर सोए हुए बिल्कुल शांति से प्रेयर करने लगी और जो मनके थे, माला के मनके, उनको टेलिंग करती रही। Even before he could suspect, her lips stopped moving and the rosary fell from her lifeless fingers. हमें थोड़ा संदेह होता उससे पहले ही दादी माँ के होठ रुक गई और अपने हाथ में से जो रोजरी थी वो बिल्कुल नीचे गिर गई, क्योंकि अब जो हाथ थे, जो अंगुलियाँ थी, वो लाइफलेस हो गई, निर्जीव हो गई। A peaceful pallor spread on her face. बिल्कुल एक शांति भरा पीलापन उसके चेहरे पे छा गया। And we knew that she was dead. और हमें लगा कि वो डेड हो गई, मृत हो गई, दादी माँ चली गई, मौत हो गई। चलिए इस पैरा की डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। प्रोटेस्ट मीन्स विरोध करना, इग्नोर्ड मीन्स नकारना, पीसफुली मीन्स शांतिपूर्वक, सस्पेक्ट मीन्स संदेह, रोजरी मीन्स माला, लाइफलेस मीन्स निर्जीव, पेलर मीन्स पीलापन, न्यू मीन्स जानना, डेड मीन्स मृत। We lifted her off the bed and as is customary, हमने दादी माँ को बेड से नीचे लिया। ये एक रिवाज होता है, जब कोई डेड हो जाता है, मृत हो जाता है, तो उसे बेड से हटा लिया जाता है। Laid her on the ground and and covered her with a red shroud. फिर दादी माँ को आंगन में लिटा दिया गया और उस पर और उस पर रेड श्राउड डाल दिया गया, लाल कफन डाल दिया गया। After a few hours of mourning we left her alone to make arrangements of her funeral. अब जब दादी माँ डेड हो गई तो कुछ समय के लिए घर वालों ने मॉर्निंग की, विलाप किया। उसके बाद में हम वहाँ से अंतिम संस्कार के लिए जो अरेंजमेंट थी, व्यवस्थाएं थी, उनमें हम लग गए। चलिए इस पैरा के डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। कस्टमरी मीन्स रिवाज, कवर्ड मीन्स ढकना, श्राउड मीन्स कफन, मॉर्निंग मीन्स विलाप करना, अरेंजमेंट मीन्स व्यवस्थाएं और फ्यूनरल मीन्स शव या फिर अंतिम संस्कार।
In the evening we went to her room with a crude stretcher to take her to be cremated. साय के समय हम दादी माँ के कमरे में गए और एक क्रूड स्ट्रेचर, क्रूड स्ट्रेचर क्या होता है, जैसे अर्थी कह लें, जो लकड़ियों से बनी होती है, वो अंतिम संस्कार के लिए तैयार की, क्रेमेटेड की। The sun was setting, सूर्यास्त हो रहा था। And had and had lit her room and veranda with a blaze of golden light, और स्वर्णिम रोशनी से रूम और बरामदा को सजाया गया, रोशित किया गया। We stopped half way in the courtyard, और फिर आंगन के बीचों बीच रुक गए। इस पैरा के डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। क्रूड स्ट्रक्चर मीन्स अर्थी, क्रेमेटेड मीन्स जो शव शव दहन करने की जो क्रिया, सेटिंग मीन्स यानी सन सेटिंग, सूर्यास्त का काल, वरांदा, ब्लेज ऑफ गोल्डन लाइट्स स्वर्णिम रोशनी की, स्वर्णिम रोशनी, कोर्टयार्ड मीन्स आंगन। All over the veranda and in her room light up to where she lay dead and stepped wrapped in the red shroud. पूरे द्राम पूरे बरामदा और रूम में जो रोशनी थी, वहीं पर जो डेड बॉडी पड़ी थी उनको एक श्राउड में लपेटा। Thousands of thousands of sparrows sat scattered on the floor. दादी माँ की जो डेड बॉडी थी उनके चारों तरफ जो आंगन का खुला भाग था वहाँ पर हजारों की संख्या में स्पेरोज बैठी हुई थी, बिखरी हुई बैठी हुई थी। There was no chirping, और इतनी शांति के भाव से बैठी थी, इन चिड़ियाओं ने कोई सनसाट की आवाज़ भी नहीं की। We felt sorry for the birds, हमें भी इन पक्षियों के लिए दुख था। And my mother fetched some bread for them, और, और फिर मेरी माँ उठी और इन पक्षियों के लिए bread लाई। She broke it into little crumbs the way my grandmother used to. फिर मेरी माँ ने इस रोटी के जो रोटी थी उनको छोटे छोटे क्रम्स में किया, टुकड़ों में किया, जैसा कि दादी माँ किया करती थी। And threw it to them, और फिर उन पक्षियों के लिए टुकड़े डाल दिए। चलिए इस पैरा की डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। रैप्ट मीन्स लपेटना, श्राउड मीन्स कफन, स्पेरोज मीन्स चिड़ियाएँ, स्कैटर्ड मीन्स बिखरे हुए, शिपिंग मीन्स चिर्पिंग मीन्स छछाट की आवाज़, फेस्ड मीन्स सामना होना या फिर लाना।
ब्रॉक इनटू मीन्स तोड़ना, क्रम्स मीन्स छोटे टुकड़े, थ्रू मीन्स फेंकना या फिर डालना। The sparrows took no notice of the bread. चिड़ियाओं ने इस रोटी के टुकड़ों पर कोई ध्यान नहीं दिया। When we carried my grandmother's corpse off, जब हमने दादी माँ के शव को वहाँ से उठा लिया, दे फ्लू अवे क्वाइटली, और वैसे ही दादी माँ के शव को वहाँ से उठाया, डेड बॉडी को, और उसी समय ये चिड़िया बड़े शांति से वहाँ से उड़ गई। Next morning the sweeper swept the bread crumbs into the dustbin. और अगली सुबह जब स्वीपर ने घर के आंगन का झाड़ू निकाला तो वो टुकड़े वैसे के वैसे पड़े थे जैसे Khushwant Singh की माँ ने इन पक्षियों के लिए डाले थे। उनको डस्टबिन में स्वीपर ने एकत्रित करते हुए डस्टबिन में डाल दिए। इसका मतलब ये था कि उस दुख की घड़ी में चिड़ियाएँ भी बहुत दुखी थी। उन्होंने भी इस रोटी के उन्होंने भी इन रोटी के टुकड़ों को नहीं खाया और दादी माँ के जो शव को वहाँ से उठाया वैसे ही वो चिड़ियाएँ भी वहाँ से उड़ गई। चलिए इस पैरा की डिफ़िकल्ट मीनिंग को देख लेते हैं। कैरिड उठाना या फिर ले जाना, नोटिस मीन्स ध्यान देना, कॉप्स शव, स्वीपर मीन्स झाड़ू निकालने वाला, स्वेप्ट मीन्स झाड़ू निकालना या फिर झाड़ू निकाला, कम्स मीन्स टुकड़े और डस्टबिन मीन्स जो कचरा पात्र होता है। ये तो, ये तो था हमारा Hornbill बुक का first chapter the portrait of a lady was written by Khushwant Singh. ये Khushwant Singh की एक ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है और इसमें Khushwant Singh ने अपने खुद की एक्सपीरियंस को शो किया है, एक्सपीरियंस को प्रेजेंट किया है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने इस लेसन को अच्छी तरीके से समझ लिया होगा। इस लेसन में जो भी डिफ़िकल्ट वर्ड है, डिफ़िकल्ट मीनिंग है, उनको आप अपनी नोटबुक में लिख लें और साथ ही साथ उनकी प्रैक्टिस करते हुए याद कर लें। बाकी इस लेसन के जो क्वेश्चन आंसर है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching today's class and to be ready for next.